हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग बात करेंगे कार्ड प्रोग्राइमिंग के बारे में आप सभी ने एक टर्म बहुत कॉमनली सुना होगा कार्ण प्रोग्रामिंग राइट बट आपको कंफिजन होगा कि है कार्ण प्रोग्रामिंग होता क्या है so don't worry आज मैं उसे clarify करूंगा कार्ट प्रोग्रामिंग गाइस जो आप access control कार्ट में देखते हैं नंबर उसके ऊपर printed होता है या फिर आप कार्ड को show करते हैं तो जो नंबर आपके access control software में आता है वो नंबर को कार्ड के अंदर program करना ही card programming कहलाती है ओकेट मेंस कि जो नंबर आप आप कार्ट कार्ट करते हैं और जो नंबर वहाँ पर आपको software में आता है उसी नंबर को लोग उसको करने के process को हम लोग card programming का process करते हैं okay so coming forward हम लोग taking a card programming में क्या क्या elements होते हैं कैसे हम लोग programming में क्या चीज़े हमें provide करनी होती हैं जिनके थो हम लोग program कर रहे हैं right so अभी हम लोग देखते हैं इसमें एक बहुत यह common term होता है आपने सुना होगा CSN right so what is a CSN आपके mind में एक बहुत common question होगा CSN is a card serial number okay CSN का full form हम लोग कह सकते हैं card serial number so जब भी हम लोग access control के term में CSN refer करें आप इससे relate कर सकते हैं यहां पर आगर हम लोग बात करते हैं unique number inside all contactless smart card जब हम लोग CSN की बात करते हैं यह एक unique number होना चाहिए सभी contactless cards में it is required by ISO standard CSN has many names as following यहां पर आप देख सकते हैं UID मतलब CSN जो होता है हमारा जो card serial number होता है उसको बहुत से जगों पर UID भी कह सकते हैं CSN means card serial number भी कह सकते हैं CUID मतलब card unique ID भी कहते हैं right but इन सभी का जो term होता है जो logic होता है वही है card serial number पर ही है right CSN can always be read using no security और no authentication right इसके बारे में हम लोग आगे और detail में बात करेंगे कि यह क्या होता है मतलब नो security यह कैसे कह रहे हैं इसके bit structure है जिनको आप एक बार मतलब कुछ इस टाइप से यह programming होती है इसके binary है जिसको देख करके आप एक समझ पाएंगे एक आपको आइडिया लग पाएगा यहां पर आप देख सकते हैं जब हम लोग कार्ट प्रोग्रामिंग करते हैं वहां पर क्या होता है कार्ट प्रोग्रामिंग में जो फर्स्ट बेट होता है ज़स्ट फॉर आपके understanding purpose के लिए है यह आपको इसमें कुछ करना नहीं है ज़स्ट आप इससे एक understanding अपनी डवलप कर सकते हैं राइट बाकि यह सारी चीज़े प्रोग्राम होंगी जिनके थू भी आप प्रोग्राम करेंगे वह प्रोग्राम करके आपको देंगे अभी आप देख सकते हैं यहां पर यह स्टार्ट पैरिटी है जो ग्रीन कलर में यहां शो किया गया है यह दोनों नमबर आपके यह और यह यह आपके पैरिटी बेट हैं सो यह स्टार्ट पैरिटी हो गया यह एंड पैरिटी हो गई अभी हम लोग आते हैं उसके बाद आप देखिए यह फेसिलेटी कोड राइट रेट कलम में आपको फेसिलेटी कोड एक इंडिकेट किया गया है यहां पर परबस यह बताने का कि यह स्टार्ट हो गए स्टार्ट पारिटी से देन उसके बाद जो ओडर आएगा वह आता है फैसिलेटी कोड का उसके बाद हमारा यूजर आईडी आता है रैट तो यूजर आईडी इस दी नंबर जो हम लोग उसके अंदर प्रोग्राम करते हैं ओके सो इस तरह से आप थोड़ाई से रिलेट कर पाएंगे आपकी अंडर्स्टेंडिंग हो बेटा हो पाएगे अप यहां फैसिलेटी कोड का ओप्शन आ रहा है आपने लास्ट स्लाइट में अभी देखा था यहां पर फैसिलेटी कोड आ रहा था राइट सो आपके म होता है क्यों यहां पर एक एक एक्शांपल देता हूँ आप ऐसे समझें आपके प्रेमेशेस में आपके मुटिबल ब्रांच्छे लें डैलंहीं मॉंबाई खैलकता आपके सारे ब्रांचेस हैं सभी जगों पर आपने कार्ड शू किये हैं बट आप किया चाहते हैं कि डैल आप ऐसे भी समझिए एक as kyet Accаете होगा यैसे जो आपका card नंबर था वह मैच कर सकता है काम इस अब आपका 1234 है हम लोग 1234 कार्ट कहीं पर भी मैच कर सकता है दूसरा कार्ड नंबर भी हा सकते से बसके साथ में एक facility code लगा दिया, right, facility code हम लोग दे देते हैं, just an example, hundred हमने facility code रख दिया, अभी ये क्या करेगा, hundred plus one, two, three, four, इन दोनों को match करेगा, जैसे मैंने यहाँ पर show किया हूँ है, card number plus facility code, कुछ इस तरीके से ये match कर पाएगा, ये authentication के लिए कुछ इस तरीके से वो check करेगा, so यहाँ पर आपके लिए एक added security हो गया, right, so hope आपको facility code clear हो पाया होगा, next आते हैं, यहाँ पर हमारा है managing card number data securely, right, so हम लोग card number data की आगा बात करते है, card number मतलब हम लोग बात कर रहे थे, card serial number, right, which is CSN, right, so CSN data को securely manage करने के लिए, like, यहाँ से हम लोग start करेंगे, ये 26 bit है, 26 bit custom, 37 bit and 48 bit, आप देख रहे हैं, security का arrow upside में जा रहे है, right, that means, जितना उपर हम लोग जाएंगे, मतलब 26 से अगर हम लोग custom की हो जाते हैं, we are increasing our security, right, अभी आप यहाँ पर देखिए, यह है untracked open format, अगर हम लोग 26 bit पर जाते हैं, so यह एक untracked open format है, right, आप देख सकते हैं, जो आपके most of the installer है market में, जो, sorry, most of the companies हैं, वो 26 bit को support करते हैं, right, 26 bit एक ऐसा bit structure है, जो कि mostly बहुत ही common, available होता है, बहुत ही common match कर जाता है, सब ही locations, most of the installations में, right, most of the controllers and biometrics में, so, क्योंकि यह untracked open format होता है, इसमें मैं आपको बता दू, duplicacy के chances, बहुत ही ज़्यदा होता है, जैसे मैं बता रहा था, अभी 1, 2, 3, 4, एक card format का example लिया था, मैंने, तो possible है, कि 1, 2, 3, 4 के 2, 3 card आपको मिल जाए, है, right, so, यहाँ पे card duplicacy बहुत ज़्यदा possible होती है, when we are talking about custom format, so, custom format में, आप अपने according, customize कर सकते हैं, इसे personalize कर सकते हैं, right, so, of course, अगर हाँ personalize करते हैं किसी चीज़ को, तो वो untracked से, तो higher security पे रहेगा, right, and when I talk about HID tracked format, which is on a 37 bit, right, so, इसमें क्या होता है, है, HID, खुछ से, अपने, जो, HID ensure करता है, कि कोई भी duplicate values, उनकी उसे release न हो, right, so, यह जो format है, इसको HID की उसे ही manage किया जाता है, and coming on the highest security level, which is mentioned here, that is, corporate thousand, right, so, when I talk about corporate thousand, 48 bit, so, corp thousand card की, अगर हम लोग बात करें, है, यह एक ऐसा card format है, जो की, इसका supply chain, और complete details, manage किया जाता है, HID की ही उसे, right, आप ऐसे समझें, आप अगर कोई distributor है, आप अगर कोई system integrator है, तो आप HID से product purchase करते हैं, और end user को sell करते हैं, या अपने SI को sell करते हैं, जो आदी mediator, right, अभी, HID से, just in any case, आप कोई detail मांगते हैं, HID आपको provide नहीं कर पाएगा, क्योंकि, इसमें क्या होगा, HID एक agreement करेगा, end user के साथ में, right, end user के साथ में, उनका agreement होगा, और जो authorized person होगे, end user के, पास में, उनके through ही, किवल HID, यह data share कर पाएगा, right, किसी और के साथ, यह share नहीं कर सकता है, so this is corporate thousand, इसमें, हम लोग कह सकते हैं, security on the high level पर ही होती है, इसमें, क्योंकि, इसका supply chain, and सारी details, HID के हम से directly manage होती है, so, coming to the next slide, जैसे हमने बात किया हुआ था, जो CSN में, हमारे कोई, like security नहीं होती है, एक हमने वहाँ पर mention किया था, आप इसे देख सकते हैं, a CSN is like your house number, so, आपके gate के बाहद, एक house number लगा होता है, जिससे आते जाते कोई भी read कर सकता है, उसके लिए कोई भी authentication की ज़रुवरत नहीं होती है, किसी ने भी उसकी वह देखा, और वो read कर सकते हैं, उसमें कोई बहुत authentication और किसी चीज़ की ज़रुवरत नहीं होती है, so, in the same way, जो CSN होता है, जो card serial number होता है, उसे कोई भी read कर सकते हैं, उसमें कोई authentication की ज़रुवरत नहीं होती है, right, but, to get inside your house, you need a key, अगर second line पे, इसके according आपको clear होता है, जैसे card के अंदर जो data है, मतलब card के serial number को तो कोई भी read कर सकता है, बट card के अंदर जो data है, उसको read करने के लिए, हमें एक key की requirement होगी, okay, so, वो key आप define कर सकते हैं, वो key define करने के क्या process होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हम लोग CSN define करते हैं, उसी तरीके से card के लिए, हम लोग key भी define कर सकते हैं, अभी आप देखिए, अगर आप किवल serial number read कर देखे हैं, then of course you're on a lowest security, अभी आते हैं, अगर आप standard key from factory use करते हैं, factory से standard key मिली है, उसे आप use कर देखे हैं, तो that is something where your security has been increased, but that is also on a okay level, आप किया सकते हैं, उसमें बहुत जादा increase नहीं होई आपकी security, generate own custom keys with encoder, अगर आप own custom keys generate करते हैं, encoder के थू, then of course that is a personalized security, or customized security, तो इसमें आपकी highest security होगी, when we are talking about transfer custom key management to HID, that means personalized security होगी, जो कि HID के वोई से आपको मिल पाएगी, right, personalized security, although that is a personalized security, but that has been provided by the HID, right, that has been managed by HID, so of course आपको आपको वहाँ पे, आप कह सकते हैं, कुछ जाएदा security मिल पाएगी, क्योंकि उसमें जो security level है, काफी level तक वो manage किया जाते हैं, HID के थूँ, and when I am talking about HID global elite program, so this is something, where personalized security provision securely, right, so ऐसे कह सकते हैं, जो आपका data security है, जो आपका data है, जो keys हैं, वो HID के वोसे directly provide करते हैं, right, so वहाँ पर कोई duplicacy के या फिक कहीं से वो leak होने के chances हमारे बहुत ही कम हो जाते हैं, okay, so that's the way, हम लोग अपने card को program करवा सकते हैं, मैं आपको बता दूँ, card programming is something, जो कि एक normal readers नहीं होती है, इसके लिए कुछ specific reader के requirement होती है, जैसे HID के भी कई सारे readers आते हैं, मैं किसी का, आप ऐसे समझे कि वो readers specially available होते हैं, for card programming purpose only, right, so आप उन readers को use कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास readers नहीं हो, तो फिर आप programmed card purchase कर सकते हैं, right, और आप अपने distributor को भी contact कर सकते हैं, possibly उनके पास कोई programmer अवेलेबल हो, okay, all right, thank you,